हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ओनलाइन क्लासेज 2.0 में, आज हम 19 माई 2022 की Most Important Current Affairs लाए हैं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हूँ, तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि ऐसी ही वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले, तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं Question 1. रक्षा मंत्री द्वारा लांच किये गए, सूरत और उदैगिरी, क्या है? Answer. युद्धपोत Question 2. कौन सा देश XV विश्ववाने की कॉंग्राइस, World Forestry Congress का मेजबान है? Answer. बांगलादेश Question 3. विश्वबान्क ने, श्रेश्ट परियोजना को लागू करने के लिए, किस राज्य को 350 मिलियन डॉलर की मंजूरी दी? Answer. गुजरात Question 4. 2021 में प्रेशन्ट रेमिटन्स के लिए, शीर्ष प्राप्त करता देश कौन सा था? Answer. भारत Question 5. हसन्ट शेख मोहमद, किस देश के राश्ट्रपती चुने गए है? Answer. सोमालिया Question 6. किसने रेस्टरा रेजर्वेशन प्लेटफॉर्म डाइनाउट का अधिग्रहन किया है? Answer. स्विगी Question 7. सेंट्रल कोलफील्द्स लिमिटेड के नए निदेशक कौन बने है? Answer. रामबाबू प्रसाद Question 8. आरबी आई ने सीती कांठा पटनायक और अन्य किसे कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त किया है? Answer. राजीव रंजन Question 9. किसने BWF उबेर कप का खिताब जीता है? Answer. दक्षिन कोरिया Question 10. किस कोरियन बैंक पर 69 लाक रुपे का जुर्माना लगाया गया है? Answer. के बी हैना बैंक Question 11. एलिजाबेथ बॉन किस देश की पहली महिला प्रधान मंत्री बनी है? Answer. फ्रांस Question 12. थोक मूलिय सूचकान का प्रल माह में बढ़कर कितने प्रतिशत हो गया है? Answer. 15.08 प्रतिशत Question 13. किसे नेपाल में भारत का नया राजदूत नियुक्ष किया गया है? Answer. नवीन श्रीवास्तब Question 14. कौन सी कंपणी आंध्रप्रदेश के कुर्नूल में दुनिया की सबसे बड़ी एकिकृत अक्षय उर्जा भंडारन परियोजना का निर्मान करेगी? Answer. ग्रीन को Question 15. केंद्रिय मंत्री अमित्शाह ने किस शहर में राश्ट्रिय साइबर फोरेंसिक प्रयोग शाला का उद्धगहटन किया है? Answer. हाइद्राबाद Question 16. भारत के पहले 5G टेस्ट बेड का उद्धगहटन किसने किया है? Answer. प्रधन मंत्री नरेंद्र मोदी Question 17. मध्य प्रदेश के भोपाल में आयोजित बारवी हौकी इंडिया सीनियर महिला राश्ट्रिय चेंपियंशिप 2022 को किसने जीता है? Answer. उलीसा Question 18. एशिया एपेरा गेम्स 2022 को कोविड के कारण स्थगित कर दिया गया? इसका आयोजन कहां पर किया जाएगा? Answer. हौंग जो, चीन Question 19. किस केंद्रिय मंत्री ने गतिशक्ती संचार पोर्टल लांच किया है? Answer. अश्विनी वैशनव Question 20. विगुत मंत्राले के आरीडी लिमिटेड का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? Answer. विवेक कुमार देवांगन अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड शेर कर दीजी, और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूली, थांक यू